What is up guys, तो भाई ये है इस गाड़ी का BASE MODEL. और भाई BASE MODEL की पहचान देख लो, काफ़ी ज़्यादा फालतू के वीडियो बनने हैं भाई, ये देख लो, इसे बोलते हैं BASE MODEL. यहाँ देख लो म्यूजिक सिस्टम वगैरह कुछ भी देखने को नहीं मिलता आपको इसके अंदर, काली खाली सी नंगी नंगी सी गाड़ी एक मिल जाती है। पीछे चेक कर लो, एसी वेसी सब चीज़ आ रही है, म्यूजिक सिस्टम नहीं आता, स्पीकर स्पीकर कुछ भी नहीं है। ये चीज़ दिखा दी मैंने आपको, ब्रांडिंग व्रांडिंग कुछ भी नहीं मिलती। आ जाओ भाई एक बार फ्रंट से स्टार्ट करता हूँ, यहाँ से भी एक बार चेक करा दूँ तो देख लो भाई, स्टीयरिंग पर भी कोई कंट्रोल देखने को नहीं मिलते आपको। कैसी लग रही है, मतलब खाली खाली सी गाड़ी, इसको बोलते हैं BASE MODEL E। भाई ये EX नहीं है, ये BASE MODEL है इस गाड़ी का, ठीक है ना। जो वीडियो डले हुए हैं ना यूट्यूब पे भाई वो गलत हैं। गलत क्यों है भाई, कुछ भी बोल के बेचते हैं, मतलब कुछ भी डालते हैं वीडियो। स्टार्ट करता हूँ फ्रंट से। दो चाबी कंपनी ऑफर कर रही है आपको, you can see दोनों में लाइक आपको रिमोट देखने को मिलता है। फ्लिप की है ऐसे करके, hyundai की फ्लिप की है, ठीक है। इससे होती है गाड़ी लॉक, इससे होती है गाड़ी लाइक आपकी अनलॉक, ठीक है। और बूट वूट ओपन होता है, नॉर्मल सी की है, ठीक है। फ्रंट में चेक करते हो भाई hyundai का लोगो मिलता है, मैट फिनिश की एक ग्रिल सी देखने को मिलती है, डार्क सैटिन के टच के अंदर, बढ़िया लग रही है। This is the halogen indicator. DRL आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, लेकिन DRL है, काम करता है, ठीक है ना, फेक नहीं है, काम करता है ये। बीच में कोई DRL नहीं है, क्रोम मिलता है, ठीक है। यहाँ पे देखते हो लो बीम आपका ये प्रोजेक्टर है, हाई बीम यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर क्या है, हैलोजन है, देख रहे हो अंदर हैलोजन पीला बल्ब देखने को मिलता है। स्किड प्लेट पूरी सैटिन के टच में बढ़िया सी लग रही है, चेक कर सकते हो, काफी सही सा लुक देखने को मिलता है। देखा इंडिकेटर देखा, अभी हैलोजन है। ये टोइंग हुक देखने को मिलता है, नंबर प्लेट यहाँ पे आएगी, एडास वेडास का कोई रेडार आपको इसमें लाइक देखने को नहीं मिलता, ठीक है। फ्रंट से मतलब यार एक यही सा लुक है, ऐसे चेक कर लो। रूफ रेल वूफ रेल कुछ भी नहीं है, ऊपर शार्क फिन एंटीना भी नहीं है भाई, माइक्रो एंटीना देखने को मिलता है, ऐसा डुंडी सी लगी हुई है छोटी सी। तो भाई साइड से चेक कर लो, फेंडर पे इंडिकेटर आप यहाँ पे देख पा रहे हो। पहिए का सेक्शन आपको मिलता है भाई 205 65 R16, 5 nut, wheel cover लगे हुए हैं, लाइक ठीक ठीक क्वालिटी है। फ्रंट में मिलता है डिस्क, पीछे भी आपको मिलता है डिस्क। रनिंग बोर्ड जो है, ये जो रनिंग बोर्ड है इसमें सैटिन का टच देखने को नहीं मिलता आपको, कोई सैटिन नहीं है, पूरा काला देखने को मिलता है, ठीक है ना। जबकि फ्रंट जो स्किड प्लेट है उसमें आपको सिल्वर है, आप चेक कर सकते हो, ठीक है। बाकी तो भाई interior एक बार चेक करा दूं, अभी लॉक्ड है, जैसे ही अनलॉक करते हैं ये हो गई अनलॉक। एयरबैग वेयरबैग 6 एयरबैग देखने को मिलेंगे, 6 gear, 1 reverse, manual AC, music system वगैरह नहीं है। डंडियों से और भी हम ऐसे करके एडजस्ट होंगे आपके, ऐसे करके खोल दो उनको, अंदर से एडजस्ट हो जाते हैं। वाइट बॉडी कलर्ड आपको लाइक हैंडल देखने को मिलते हैं। ये भाई क्वार्टर पैनल एक डिट्टो सेम सारी गाड़ियों में देखने को मिलता है। अपोलो का टायर है, 205 65 R16, ठीक है। साइड प्रोफाइल मतलब कुछ है ही नहीं यार, क्या ही बताना इसके अंदर। ये गाड़ी पेट्रोल के अंदर है आपकी, यहाँ पे पेट्रोल डलेगा आपका इसके अंदर। You can see पीछे आते हो 4 सेंसर मिलते हैं आपको, 1 2 3 और 4, 4 सेंसर हैं इस गाड़ी के अंदर। रिफ्लेक्टर ये रहा, creta की ब्रांडिंग ये रही, hyundai का लोगो यहाँ पर है, कनेक्टेड टेल लैंप है, इंडिकेटर यहाँ पे जलेगा आपका, ठीक है। एक बार जला के दिखा देता हूँ। तो भाई मैंने ऑन कर दिया, ये चीज़ चेक कर लो, BASE MODEL से ही कनेक्टेड आती है पूरी, इधर से लेकर उधर तक। आप ये चेक कर सकते हो, पूरी जल रही है भाई, क्या तगड़ा सा लुक है। इंडिकेटर यहाँ पर है, जब गाड़ी को लेकर मैं बैक करूंगा तो यहाँ पे लाइट जलती है। एक बार इसको भी ऑन बैक करोगे तो भाई यहाँ पे आपको लाइट देखने को मिलती है, ठीक है ना। ये सब मतलब यही प्रोफाइल है नॉर्मल थी, कोई ज़्यादा कुछ खास नहीं है, कनेक्टेड देखने को मिलती है, ठीक है। यहाँ पे खोलता हूँ, अब भी लाइट जल रही है, देख सकते हो। आपको बूट काफ़ी सही से साइज़ का मिलता है, पार्सल शेल्फ वगैरह कोई लग के नहीं आती। 60-40 स्प्लिट देखने को मिलता है। And tyre section, spare tyre, ये आपका टायर है तो भाई, अपोलो का पहिया है, इसका सेक्शन है 205 65 R16। पांचों टायर गाड़ी के सेम साइज़ के हैं। ग्रैब हैंडल बंद करने के लिए यहाँ पर ऐसे कर दो बंद, ये सही चीज़ लगी। BASE MODEL से ही कनेक्टेड देखने को दे रहे हैं, ठीक है ना। इंडिकेटर हल्का सा ऊपर की तरफ भी निकल रहा है। लुक वुक चेक कर लो, ठीक है, ठीक है। आ जाओ एक बार हुड को ओपन कर दूँ। एंड यहाँ से भाई आपका फ्यूल लिड ओपन होती है। तो creta की जो फ्यूल लिड है भाई वो यहाँ से ओपन होती है। मेरे ख्याल में यार सेम पेट्रोल की टंकी है, कोई घटोतरी लाइक बढ़ोतरी कुछ भी नहीं करी होगी, सेम जितनी अभी तक आ रही है उतना ही पेट्रोल इसमें डलेगा। डीजल होती तो यहाँ पे आपका यूरिया डल जाता, ठीक है। ऐसे करके करते हैं बंद। 1500 सीसी का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है, ये चेक कर लो, देख रहे हो। ये लो बीम प्रोजेक्टर, ये हाई बीम, आपका हेलोजन में इंडिकेटर और DRL भी आपका लाइक अभी जल रहा है, ये चीज़ चेक कर सकते हो, ये जल रहा है अभी, ठीक है ना, बढ़िया लगता है। आओ एक बार इसको खोलता हूँ, यहाँ से हाथ लगाते हैं ये ऐसे करके, तो देख लो भाई डैम्पिंग वैम्पिंग लगी हुई है, अब काफ़ी सही चीज़ है। ये आपका भाई 114 bhp की पावर करीब देता है आपको, 144 न्यूटन मीटर का भाई ये गाड़ी टॉर्क देती है। ये पेट्रोल इंजन है, naturally aspirated 1500 CC MPI petrol engine Hyundai का। काफ़ी खाली खाली सा बोनट है, अंडर बॉडी में कवरिंग ववरिंग लगी है। बैटरी ये रही, यहाँ पे आपका फ्यूज बॉक्स है ये, ठीक है यार, ओके रिपोर्ट है। डैम्पिंग लग के आ रही है इन the petrol. बंद करना है भाई, एक बार विंच को निकालते हैं यहाँ से, और यहाँ से भाई इसको मैं छोड़ देता हूँ अब। तो भाई एक बार में हो जाता है कि बंद, ठीक है ना। लुक चेक कर लो, ताबड़तोड़ बढ़िया लग रही है। चलो भाई एक बार अंदर बैठते हैं, इंडिकेटर बंद करूँ, फेंडर पे ही इंडिकेटर देखने को मिलता है। आ जाओ इस तरफ से देखो, कोई ORVM का कंट्रोल कुछ भी नहीं मिलता, काले हैंडल देखने को मिलते हैं। यहाँ से आप एडजस्ट वेडजस्ट ऐसे करके कर सकते हो, ऑटो डाउन वगैरह कुछ भी नहीं है। चारों पावर विंडो है, लॉक अनलॉक यहाँ से काम करता है, ठीक है। चाबी यहाँ लगती है, यहाँ पे सब चीज़ मैं दिखा दी आपको, ये चीज़ चेक कर सकते हो। Idle ignition start stop, traction control on off and भाई आपका हेडलाइट लेवलर, AC वेसी मिलता है। अंदर बैठते हैं तो भाई इधर बैठते हो आप, ये देखना खाली खाली सा कैबिन है मतलब गाड़ी का। यहाँ से स्टीयरिंग की बात करूँ एक बार तो क्या, हाँ टिल्ट और टेलीस्कोपिक लाइक BASE MODEL से ही देखने को मिलता है आपको, काफ़ी सही चीज़ है। म्यूजिक सिस्टम नहीं आ रहा, मैनुअल AC, चार पंखा, कूल वूल कैसे करना है आपका भाई, नॉर्मल डालता हूँ उसको मैं बंद करूँ, बैटरी ख़राब होती है। तो ये चीज़ चेक कर लो। क्लस्टर क्लस्टर कुछ आपको ऐसा देखने को मिलता है, ठीक है ना। शिपिंग विपिंग मोड के अंदर है, 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट है, USB-C type यहाँ पर है, यहाँ पे कोई भी पॉइंट नहीं मिल रहा आपको, वायरलेस चार्जिंग पैड वगैरह कुछ नहीं है। 6 गियर 1 रिवर्स, एंड जैसे मैं रिवर्स को डालता हूँ तो आर डल गया। सेंसर है इसके अंदर, छोटा सा आर्मरेस्ट है, स्पीकर वगैरह मेरे ख्याल में खाली पड़े होंगे, इसमें कुछ भी लग के नहीं आता आपका। ट्विटर विटर की जगह लगने की जगह नहीं है आपकी इसके अंदर, कूल्ड नहीं है। फर्स्ट एड किट यहाँ पर है आपकी, ऐसे करके करते लाइक सिंपल है। Manual inside rear view mirror, sunglass holder वगैरह यहाँ कुछ भी देखने को नहीं मिलता। इधर की बात करता हूँ, टिकट होल्डर यहाँ पर है, इधर की बात करता हूँ तो मिरर यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। ये मोटी मोटी हमने भाई पूरी बात कर ली, क्या चीज़ है कैसे है, सही सी लग रही है। एक बार स्टार्ट करूँ, पेट्रोल है भाई गाड़ी, रिफाइंड है, का बहुत लाइट स्टीयरिंग है, मक्खन सा बढ़िया सा फील लगा यार मुझे। ये हैंड ब्रेक मैनुअल है इसके अंदर, ओके रिपोर्ट है। हाइट एडजस्टमेंट मिलता है क्या? हाँ भाई, BASE MODEL में भी हाइट एडजस्टमेंट है और रिक्लाइन भी यहाँ से कर सकते हो। ये चीज़ चेक कर लो, यहीं से आपकी हाइट एडजस्ट हो जाएगी। यहाँ से थोड़े बहुत बटन वगैरह आपको, ओके है, ठीक है, सही लग रही है। मतलब मुझे तो यार काफ़ी अच्छा फील सा आ रहा है बैठने में। चलते हैं मैं एक बार बैक सीट चेक करा दूँ कैसी है क्या चीज़ है। तो आओ भाई एक बार बैक सीट पे दिखाऊँ। पीछे आप आते हो भाई, ये चीज़ चेक करो, दो USB-C type point है, AC के वेंट यहाँ पर है, आर्मरेस्ट सेंट्रल, स्वाइपिंग स्लाइडिंग कुछ भी नहीं मिलता। पीली लाइट पीछे मिलती है, ग्रैब हैंडल वगैरह तीनों आ रहे हैं, लाइक ऑटो फोल्डिंग वाले हैं, उधर भी उधर भी, बढ़िया चीज़। Knee room is good, under thigh support lack कर रहा है थोड़ा सा, इतना कंफर्टेबल नहीं है। BASE MODEL में भी आर्मरेस्ट देखने को मिलता है, दो adjustable headrest, 3 point seat belt इधर उधर उधर, लाइक तीनों लोगों के लिए। बाकी तो भाई पीछे डिग्गी विग्गी चेक कर लो, ऐसी डिग्गी मिलती है। तो यार यही है, मतलब BASE MODEL ठीक लगा, बढ़िया सा। मोबाइल वोबाइल यहाँ पे डाल दो, ढंग से बैठा हो। फैल के डोर के अंदर स्पीकर की ग्रिल है, ये खाली है, कुछ नहीं है। बॉटल होल्डर एरा बंद करते हो यहाँ से, ये पावर विंडो ऐसे करके लाइक खुल जाएगी बंद हो जाएगी, ठीक है। तो यार यही था भाई, ये है भाई आपका BASE MODEL इस गाड़ी का। कैसी लगी भाई आपको creta? तगड़ी गाड़ी है, बढ़िया गाड़ी है। interior में भाई म्यूजिक सिस्टम वगैरह लगवा लो, सबसे ज़्यादा बिकने वाला मॉडल तो भाई यही होगा इस गाड़ी का। मिलता हूँ भाई अगले वीडियो के अंदर।